तो दोस्तों, जैसा कि हमें मालूम है jssc का फॉर्म फिलअप अभी भी जारी है और आज आखिरी डेट था, लेकिन इस डेट को एक्सटेंड कर दिया गया। देखिए, यहाँ पे एक नोटिस आया, आज ही का नोटिस है, तीन तीन दो हज़ार बाईस का। इस नोटिस में क्या बोल रहा, सहायक प्रशाखा प्रशाखा पदाधिकारी इस पोस्ट के लिए जो लोग 2019 वाला फॉर्म भरे थे, वैसे भी अभ्यर्थी, देखिए यहाँ पे कंडीशन लगाया हुआ है, 2019 का फॉर्म तो भरे थे, जो विज्ञापन संख्या 2015 2015 में भी शामिल रहे हों, उनका age का जो कैलकुलेशन होना है ना, वो 2015 1 अगस्त 2015 के हिसाब से ही age का कैलकुलेशन होगा। मतलब इसका सिंपल सा क्या निकलता है कि जो 2015 में एलिजिबल थे वो अभी 2022 में भी एलिजिबल हैं, ठीक है। और दूसरा प्लानिंग असिस्टेंट, ये क्या है, विज्ञापन संख्या 2019 में जो प्लानिंग असिस्टेंट वाला पोस्ट में फिल किए थे आवेदन, उनका जो age का कैलकुलेशन होना है वो एक दो हज़ार एक आठ दो हज़ार उन्नीस, मतलब एक अगस्त दो हज़ार उन्नीस के हिसाब से होना है। तो देखिए पहला क्या है कि सहायक प्रशाखा पदाधिकारी, इस पोस्ट का गणना कब से होगा, 2015, लेकिन किन के लिए, जो 2019 का भी फॉर्म भरे थे और 2015 का पहले भर चुके थे और 19 का भी भरे थे, ठीक है। और प्लानिंग असिस्टेंट में ये क्या बोल रहा कि जो 2019 का फॉर्म भरे थे उनका जो age का गणना होगा वो 2019 के हिसाब से होगा। एक तरह से अच्छी बात है क्योंकि ये लोग को उसके बाद एग्ज़ाम हुआ नहीं, ये कैंसिल हो गया दोनों नोटिफिकेशन, तो वो लोग के लिए क्या है, एक अपॉर्चुनिटी वो लोग को मिल गया और मिलना भी चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं दूसरे में दिया दिया हुआ है कि क्या क्या डेट्स हैं। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो करने का करने की तिथि है वो सत्रह तीन दो हज़ार बाईस तक, सत्रह मार्च दो हज़ार बाईस। फ़ोटो और सिग्नेचर को अपलोड करने का उन्नीस मार्च दो हज़ार बाईस के मिडनाइट तक। तीसरा है ये करेक्शन के लिए, तो ये करेक्शन पोर्टल आपका बीस मार्च से बाईस मार्च तक खुला रहेगा। मतलब यहाँ पे देखिए पूरा मार्च लगभग ये नोटिफिकेशन में चला गया, फॉर्म फिलअप में चला गया। मतलब एग्ज़ाम अप्रैल में होना तो पॉसिबल ही नहीं है, अप्रैल में ये एग्ज़ाम होगा नहीं। ये एग्ज़ाम अभी से एक से डेढ़ महीना एक्सटेंड हो चुका है, ठीक है। तो जो लोग भी अभी तैयारी कर रहे हैं अच्छे से तैयारी कीजिए, एग्ज़ाम तो होगा ही, तो अच्छे से तैयारी कीजिए। और आप लोग कमेंट कीजिए कि ये अच्छा हुआ या बुरा हुआ, यस और नो, अच्छा हुआ या बुरा हुआ। मेरे हिसाब तो से तो अच्छा हुआ। अब आप अपना राय दे सकते हैं कमेंट सेक्शन में। Thank you very much.